चातरों ने एक बाल्टी जाल तयार किया, लेकिन जब शिक्षक प्रवेश करते हैं तो वह तयार होते हैं और अपने सिर पर एक चाता पहनते हैं। परिणामस्वरूब बाल्टी के अंदर का फूल चातरों पर गिरता है। फिर एक विद्यार्थी उसे पंखा चालू करने को कहता है। एक और चाल का अनुमान लगाते हुए शिक्षक सावधानी पूरवक रबर के दस्ताने पहनते हैं और स्विच को पलटते हैं। उनका शक सही सावित होता है। पंखे का स्विच बिजली के जटके से जोडा गया है। सभी चातर निराश हैं क्योंकि उनका मजाग फिर से असफल हो जाता है। जब शिक्षक बैठते हैं तो उनकी कुरसी पर गोंद लगा है और उनकी पैंट कुरसी से चिपक जाती है। चातर उत्साह से हंसते हैं सोचकर कि उनकी योजना सफल हुई है। जरूर दे। लेकिन शिक्षक खुला सकरता है कि वह दो परतों की पैंट पैने हुए हैं और वह सिर्फ बाहरी एक को हटा देता है। फिर शिक्षक एक रबड की खोज करता है, लेकिन शिक्षक को एक चूहा मिलता है और वह हिस्टिरियाई होकर उसे शरारती छात्रों पर फेंख देता है। हंसते हुए सोचते हैं कि उन्होंने उसे एक खिलोना चुहे से डरा दिया है लेकिन शिक्षक उन्हें मात देते हैं लिखाते हैं कि उनके पास खिलोना चुहा है और जो उन्होंने फेंका वह एक असली चुहा था जिसे उन्होंने तयार किया था घबरा कर चुहे को इधर अब ये वस्ता फेलाते हैं